तो हालो फैंस बैसिक कॉंसेप्ट में सब लोग का स्वागत है आज हम लोग डिसकस करने वाले है एससी जेई जो लोग दे रहे हो एक्जाम तो उन लोग का अभी स्ट्रेटेजी क्या रहेगा अभी कौन सा रूट फॉलो करने से आपको बेटर बेस्ट रिजल्ड मिल शकता ह तो वो आज हम डिसकस करेंगे ठीक है तो अभी एक्जाम डेट भी आचुका है सब लोग डनलोड खा ठीक है और 22 तरिक से अग्जाम स्टार्ट हो रहा है तर इस एक्जाम में बहुत सारा कॉरस टीक हो सेट मतलब 22 से 29 तर एक अपता में हर दिन में दो दवर खरे सीपमें एक्जाम होगा ठीक है तो उससे जो question set है साथ दिन में 14 exam होगा तो 14 question set बनेगा ठीक है तो इसमें जो आप पढ़ाई किये हो उसमें से आपका नसीब अगर अच्छा है तो आपको अच्छा question मिल जाएगा आपको जो पढ़ाई किये हो उसके अंदर से मिल जाएगा और यहसा जो नहीं पढ़ा हो वह भी आ सकता है ठीक है तो घबरने का कोई बात नहीं है अगर question tough हो रहा है तो वह सबके लिए हो रहा है और easy हो रहा है तो सबके लिए हो रहा है तो अभी आपको क्या करना है अभी लगभग one हपता बचा हुआ है तो अभी आपको क्या करना है अभी पढ़ाई totally stop कर दीजे, stop मतलब पढ़ाई stop नहीं है, नया कुछ मत पढ़िए, ठीक है, जो पढ़ रहे थे, अभी नया पढ़ रहे थे, तो नया stop कर दीजे, अभी होशा के तो revision जो है, एक दू दिन में revision में complete कर लीजे, ठीक है, कुछ मत पढ़िए, अभी time है only practice करने का, ठी ठीक है, तो online practice करने के लिए आपको क्या करना है, computer, laptop का सहरा लेना है, ठीक है, तो अब ऐसे अगर कुछ काम कर रहे हो, या तो कुछ जगा पर busy हो, तो आप apps यूज़ कर सकते हो, apps में जो होता है, तो वो उतना अच्छा नहीं होता है, लेकिन कुछ बिना करना से अच्छा ह कि apps में आप practice करते हो, ठीक है, और कुछ free website भी है, जो लोग free में कुछ online test देता है, उसको आप follow कर सकते हो, और ऐसे apps भी रहता है, कुछ payable apps भी रहता है, free apps भी रहता है, तो उसमें आप थोड़ा बहुत पैसा pay करके, आप practice कर सकते हो, ठीक है, कौन सा website है, कौन सा apps है, मैं नहीं बता रहा हूँ कि, पिछले बार मैं बता था, कौन सा apps अच्छा है, कौन सा एक number, दो number है, तो कुछ problem है था, कुछ complaint है था, इसका वैसे मैं नहीं बता रहा हूँ कि, कि advertising हो जाएगा, ठीक है, कुछ apps का नाम बताऊँगा, तो आप लोग देख लीजे, गूगल में सा दो-तीन माहिन होगा, पिछले दो-तीन माहिन होगा, मतलब, December का जुरूरी नहीं पड़ेगा, आप November का उठा लीजे, October का उठा लीजे, और पूरा साल का, 2017 पूरा साल का, जो major major event होआ है, उसका उठा लीजे, ठीक है, तो इसमें आपका general awareness जो है, वो complete हो जाएगा, ठीक है, और एक चीज़ बता दूँ कि online test है, इसमें mouse पकर, मतलब mouse पकर के करना है आपको, तो mouse पकर ना आना चाहिए, ठीक है, आना चाहिए, मतलब, अच्छी तरह के सा आना चाहिए, target पर पहुँच, जल्दी-जल्दी पहुँचना चाहिए mouse को, क्योंकि computer जब कोई सिखने जाते तो वहाँ पर पहले क्या drawing सिखा दे, क्योंकि आपका heart और mouse के साथ setting अच्छा हो जाए, ठीक है, तो इस ममल में आपको क्या है, जिसके पास laptop या computer नहीं है, phone में कम चला रहे हूँ, लोग को मैं एक चीज़ बता चाहिए हूँ, कुछ time निकलके, थोड़ा बहुत 10-20 रुप प्राइली बार जा रहे हैं online exam देने तो आपके लिए बहुत problem हो जाते हैं कि mouse के साथ exam देना बहुत मुश्किल हो जाता है, ठीक है, यह बात है, और एक बात है कि, और एक अफ़ता बाचा हो आए, exam center में अब time से 1-2 दिन पहले पहुँच जाए, क्योंकि exam जिस दिन है, उस नीन ठीक ठाक वाक नहीं करता है, आप ठीक ठाक पढ़के गया हो, साल भर बहुत पढ़ाई के लेकिन exam का पहले दिन आपका नीन ठीक ठाक नहीं हुआ तो आपका brain ठीक ठाक काम नहीं करेगा, ठीक है, क्योंकि उसको भी rest का जुरोध होता है, कई लोग क्या करते हैं कि exam का पहले दिन बहुत जार नी कर लेते हैं, या तो जाग लेते हैं कहीं पे, ठीक है, तो उन लोग के लिए बुरा आसर पड़ता है, बहुत प्रॉबलम हो जाता है, मतलब exam center में बैठके उन लोग का ठाकान महसुस होता है, या तो physically fit उतना नहीं रहता है, mentally भी वो weak हो जाता है ठीक है, तो ये बहुत, जो exam 2 घंटे है, ये आपके लिए mentally और physically fit रहना बहुत बहुत जोरी है, ठीक है, तो इसलिए बात बता रहा हूँ कि आप exam के पहले दिन, आप कहीं पे चले जाए, दूर में exam है तो दो दिन पहले चले जाए, एक रात उनी पे रह जाए कहीं है, तो ये आपके लिए बहतर होगा, ठीक है, और एक चीज है, exam आप center में जाए, exam center में जाके biometric process में आपका तो verification हो जाएगा, उसके बाद exam स्टार्ट हो रहा है माम लोग की, आपका दो बजे, ठीक है, तो आपको वहाँ एक बजे entry हो जाएगा, आपका seat एक बजे या देर बजे क्या सपस मिल जाएगा, तो वह जो बीच में जो time है, उसको भी आपको कम में लगाना है, जो wrap seat मिल जाता है, पहले क्या करते है, wrap seat एक दे देता है बड़ा वाला seat, और आप exam में तो खुछ allow नहीं है, आप pain का भी जोड़त नहीं बड़ीगा, आप अच्छा हुए कि एक pencil pencil eraser लेके जाए, और pencil eraser लेके आपको क्या करना है उस time में, जो exam start होने के just पहले का जो time होता है, एक घंटा या अधा घंटा राइता है, उस time में आपको क्या करना है, जो direct जो equation है, direct जो formula होता है, वो आप लिख लीजे, लेकिन बहुत सब्दाने से लिखना पड़ेगा, कोई ले सकता है, ठीक है, तो वो कुछ problem नहीं है, exam start से पहले आप कर रहे हो, वो कुछ problem, मतलग cheat भी नहीं है, ठीक है, लेकिन आप कर सकते हो, या तो reason ही के लिए, आप alphabetical जो होता है, A to Z और 1 to 16, ये जो number ही है, ये भी आप पहले कर सकते हैं, तो ये बाद में बहुत काम आएग आप देखके तुरंद लगा सकते हो, ठीक है, क्योंकि आपका 2 गंटे exam में, time में बहुत minor आपते हैं, मतलग 1 गंटा 20 मिनिट लगेगा आपका 200 question पढ़ने के लिए, ठीक है, और उसमें से क्या होता है, जो page loading होता है, एक page में एक single question आता है, और next में, मतलग page के जाने के लि 600 second, मतलग 10 minute आपका loss हो रहा है, ठीक है, तो आपके पास बचा है 110 minute, ठीक है, तो 110 minute आपको 200 question recover करना है, ठीक है, तो ज्यादा student क्या होता है, 50 से 60 percent ऐसा student exam देते हैं, जो 200 का 200 को sin भी देख नहीं पाता है, ठीक है, देलसर तक जाता है, या 170 तक जाता है, या या जाता है, time जो है, खतम हो जाता है, ठीक है, तो time shift आपके लिए बहुत जोरी है, तो time shift करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, देखिए, time shift करने के लिए आपको पहले जो काम रहेगा, non calculating part करना, क्योंकि calculating part करने में आपका बहुत time लाग जागा, एक calculating part करने में आपका जितना time जाएगा वो तीन से चार कर सकते हो ठीक है सारे कोस्चिन देखे जो calculating part है non calculating part है सारे question का जो hello होता है यह ही mark होता है तो इसलिए अच्छा है कि पहले non calculating part कीजी उसके बाद calculating part कीजी तो जो सही रहीं गहीं तो उससे संब से जो आपका सिरियल रहेबधा कौन सा पेले करना है तो पहले better क्या करना है देखिसरीकल पार्ट करना है टेक्निकल पार्ट में जिसमें आपको क्यालकुलेशन जुरूत नहीं है देखके हो जाएगा तुरंट तो उस टाइप का कोश्चिन आप पहले कीजिए टेक्निकल है माल लिजी कि उन्हें 100 से आपका माल लिजी कि क्यालकुलेटिंग फार्ट थर्टी जाएं लेकिन टौड़ा टाइम लाएगा उसमें आप रिमांक करके राक दीजी करणा हम सुन्ध करना कि फद्वे के कहता है टेक्निकल में नउन-कल्पुलेटिंग परसो जीके हो कुछ भी हो उसके पाथ जो आता है टेक्निकल में केल्पुलेटिंग पार्ट करना है ठीक है जो 30% आप छोड़के आया थे ओ 30% कवर करना है लास्ट में आपको रिजरि new के में सबसे जुँँ सरे कहने हैं अर आपको टार। Take रहना है ऑप तक ताइम के रिजरिंग को लास्ट में रखना और आपको टाइम कहाँ सेब करना है जो technical बाला जो के अअ झाल्भुलिक केवर लुए लागर है तहले को time बहुत save करना ठीक है उसको save करके जो time मिलेगा आप यहां reasoning में लगा सकते हो ठीक है तो ऐसे करोगे तो आपका time time मंटन ठीक ठाक खोपा है उस तरीके से आप जो मॉडल सेट अभी प्रैक्टिस करोगी तो इस टाइप के में आप प्रैक्टिस कीजिए तो आपके लिए यह बहतर रहेगा अच्छे सही रहेगा ठीक है और एक चीज मैं कहना चाहता हूं जो exam hall में बैठके जो प्रैक्टिकल प्रैक्टिस कीजिए तो दिरे दिरे ऐसा क्या होता है आपका जो हाइपर टेंशन है बहुत हाई हो जाता है अप नहीं बन रहा है तो आपको क्या करना है कोश्चिन रिवास कर लेना है कोश्चिन रिवास करना है आपका 200 से स्टार्ट करना मतलब टेंगनिकल वाला सौ पस्चिर कर रहे हो तो हंडेट से स्टार्ट करना हंडेट फिर 99 फिर 98 ठीक है तो उसमें next कर रहे थे इसमें previous करके आवए तो यह हो सकते क्यों पता है तो पहले राख देते हैं जो इसमें अगजाम होता है उसमें ऐसा होता है तूब प्रसंट रखना है और क्योंकि अगर टाफ हो रहा है मालों तो वो और यहोश्चिन और तो इसलीए टेंसन नहीं देना है आप जिसा जितना भी पढ़के गया हो काफी है ठीक ह तो तो इसलिए टेंसर नहीं लेना है आपका इजी कुष्चिन आए, कि न आए, आपको हिसाब से एक्जाम देना है क्योंकि टाप कुष्चिन आएगा तो आप आपना लोगे दोस्वों से 50 कर रहे हो तो आपका जो दोस्त गया है, एक्जाम देने आपके साथ वाले जो गया है, ओ लोग भी टाफ महसुस करेंगा न, तो ओ लोग भी ऐसा करेंगा न, पचास का असपास रेगा, उस लोग तो जादा नहीं दें पगए, आप पचास करें ओ लोग देल सो तो नहीं कर बाएगा, और लास्ट में और एक चीज करना जाए जो लोग बिना प्रिपारेशन के जा रहे हो तुक्का लागाने के लिए सोच रहे हो तो लोग के लिए भी एक चोटा सा टिप्स मैं देना जाता हूँ लेगल नहीं है फिर भी मैं बता रहा हूँ तो लोग उसे क्या करना है देखिए तुक्का लागाने के लिए आपको कोश्चिन पढ़ने का जोरुत नहीं है तुक्का ऐसे ही लगाए तो उसमें से आपको बिटर जल मिल जाता है अगर थोड़ा पढ़के तुक्का लगाने ज होगा जिस मेंसे जिस कोस्चिन में माले लीजिह की दोकर्स में आपको फिप्टे फिप्टे आ रहा है दो छोड़ दी और दो अपसे में से आपको लगन एक कि उस question में बीना पढ़के बीना सोचे समझे तुक्का लगाई उसमें correct होने का chance ज्यादा रहता है ठीक है तो चलिए thank you और best of luck और exam देखके सब लोग के पास मैं feedback जो है वो expect करूँगा कि कैसा exam हुआ है कैसा question है ठीक है सब लोग बताएगा मैं उसके लिए अलग से वीडियो बनाऊँगा तो अभी के लिए चलिए धन्यवाद और अच्छे से exam दीजिए और मेरा चैनल को जरूर फल करते रहे है चलिए बाई बाई